हेलो दोस्तों वेल्कम टू वैम्स अकैड़ी बच्चो आज की वीडियो में मैं आपके साथ मैथमेटिक का एक और कन्फीजिंग टॉपिक डिसकर्स करूँगा और वो टॉपिक क्या है कि किसी भी डैसिमल लंबर का स्क्वार रूट या क्यूब रूट कैसे निकालते हैं और आप किसी भी डैसिमल लंबर का स्क्वार रूट कीवर रूट सिर्फ और सिर्फ पांक सेक्ट में निकाल देंगे बस आपको एक काम करना है इस वीडियो को अंतर देखिए तो चलते बच्चो उस वैथर को जानने की तरफ तो देखिए बच्चो पहले मैं आपको सिखाऊंगा डैसिमल अमबर का स्क्वार रूट निकालना देखिए मैंने कोशन दिखा है मुझे किस और ऊप निकालना ह्पक्राइब को निकालना है नुम्बर क्या बनेगा क्या चिर्याइब भूल सकते हैं तो आप क्या का सुक्तित टॉर का निकालना है अब देखिए meditating सिए कि के बाद आएगा अब अब उसका आपको दारां सदाबारा है कभी फिर नहीं हो सकता आप देखिए कि आपके इस गत्राइब कर देखिए कि 323 प्लेजां तो आपका डेसिमल चाट प्लेस के बाद इस प्लेसर और अब ओसका हाउद चार का हाथ कितना होता है 2 इसकल कर लेकिन तो सिंगल डिचित रहर जितने प्लेस कम होते हैं आप उतनी 0 लगा दीजिए और आपका जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टो ये तरीका होता है किसी भी डैसी नंबर का स्क्वैरूट निकाल लेगा कि आप कुछ पल के लिए डैसिमल भूर जाएगे अब जो आपके पास नंबर बचा है आप उससर क्या निकालिए इसक्वैरूट निकालिए और उसके बाद आप वो क्या कर अब भी और करवाता हूं इससे आपके सारे डाउट क्लिए रो जाएंगे मानिए बच्चों आपको निकालना है स्क्वैर रूट जीरो पॉइंट जीरो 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 टूफाइव का तो आपको वही करना है आप डैसिमल भूल जाएए आप सोचे 25 का स्क्वैर कितना ह कि इस्वैर डैसिमल होगा तीन होगा तो मेरे अंसर में डैसिमल आपटीन के बाद आएगा आप ट्वेंटी फाइगा जीरो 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 फाइप आगया तो ऐसे आप स्क्वैर निकाल सकते है आप एक एक स्पूर देखिए मानिए आपके सामने यह नंबर आजाए और आपको इसका निकालना स्क्वार रोट अब आपको करना क्या है फिर आप भूल जाईए डैसिमर अगर डैसिमर भूल जाते हैं अब मिले नंबर क्या बचा 4761 अब इसका स्क्वारूट में याद नहीं होता तो चार और 25 नंबर थे चार का स्क्वारूट 2 होता है 25 का 5 होता है अब इसका स्क्वारूट होता है 69 मुझे तो पता है लेकिन आपको क्या करना है मैंने स्क्वारूट निकालने की वीडियो आपके लिए ब्रा रखिए आप जाईए और उस वीडियो को देखिए और उस वीडियो को देखने के बा आप इसका रूट अराम से निकाल देंगे इसका रूट कितना होता है 69 होता है अब मेरे कोडिशन में डैसिमल है वो डैसिमल चार प्लेस के 6-9 आगया तो इस तरह से आप किसी भी decimal का square root निकाल सकते हैं लेकिन एक बात दिहाने कि आप यह method तभी valid होता है जब मेरा decimal होता है ना वो 2 place के बाद हो 4 place के बाद हो 6 place के बाद हो 8 place के बाद हो और 10 place के बाद हो मतलब जो मेरा decimal होगा उतने place के बाद होना चाहिए जो 2 से डीविजर हो मानी मेरा decimal 3 place के बाद हो तो यह method फेल हो जाता है फिर हम किस method से करेंगे जो हमारा as usual method होता है long division method होता है फिर आप उससे ही करेंगे अब चलते हैं मैं आपको सिखाता हूं कि decimal number का cube root कैसे निकालते हैं ब मुझे निकालना है cube root 0.027 का जैसा मैंने आपको सिखाए square root में आप decimal भूल जाएंगे तो आपका number क्या बनेगा बच्चो 27 बस आपको करना क्या है जैसे हम आपने number क्या है square root यहां पर आप क्या कीजिए cube root और 27 का cube root कितना होता है 3 वो आप लिखे छोड़ लीजिए क्योंकि भी कोशन अदम नहीं हुआ अभी तो वह decide करना है कि मेरे answer में decimal कितने place के बाद आएगा तो जैसे हमने आपको बताया था square root में square root जो निकालते हैं तो क्या हुआ होता है कि जितने place के बाद decimal आता है आप उसका आधा कर दीजिए that means 2 से divide कर दीजिए अब यहां क्या करना होता है Q root में यह number में जितने place के बाद decimal होता है आप क्या किजिए उस number प्लेस है तो आपको नंबर क्या बचेगा 125 अब इसका कितना होता है Q root बच्चो पांच होता है इसका कितना होता है पांच जीरो पॉइंड जीरोपॉइंड जीरोफड अप।ास आप। मुझे किसका निकालना है QB root ? 0.0000001728 का तो आप decimal को बुल जाएए तो आपको नमबर क्या बचेगा ? 1728 और इससर कितना होता है QB root ? 12 होता है अब हो सकते हैं आपको इसका QB root यादना हो ? याद दो अच्छी बात है अगर याद दने तो आपको क्या करना है ? मैंने QB root की वीडियो आपके लिए बना रखी है आप जाएए और इस वीडियो को देखिए फिर आपको उस वीडियो को देखने के बाद इसका QB root निकालना आ जाएगा अब आप क्या करेंगे हम ? Second step अब आपको तीन से डिवाइट करने के बाद कितना आएगा ? इस कर अब क्या हुआ ? जो मेरा अंसर आएगा उसमें डैसिमल आएगा तीन प्लेस के बाद 12 यहाँ पर दो प्लेस को आई जो एक कमी है उसमें क्या लगा देजी आप ? तो आपको अंसर इतना जाएगा ? 0.012 तो देखे बच्चों अब मैं आपसे वादा करता हूँ अगर आपने इस वीडियो को दिल से देखा है तो इस वीडियो देखने के बाद किसी भी डैस्किमल लंबर का स्क्वार रूट और क्यूब रूट अब आप बड़ी असाली से निकाल सकते हैं बस आप क्या कीजिए घर पर और कोशन को प्रैक्टिस कीजिए अगर बच्चों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें शेश करें सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइक करना दवाना गोले तो आपके जो आपके जो आपके लगी है और को आपके लगी वापके लगी लगीए